नमस्कार, हम पंछी उन्मुक्त गगन के यह कविता शिव मंगल सिंह सुमन के द्वारा लिखी गई है और इसका मैं आज आपको व्याख्या करके बता रही हूँ। हम पंछी उन्मुक्त गगन के, यहाँ पर पंछी कह रहे हैं कि वो लोग उन्मुक्त गगन यानी खुले हुए आकाश के उड़ने वाले हैं, पिंजर बंध ना गा पाएंगे। यदि उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया गया तो वह गाना नहीं गा पाएंगे। और कनक तीलियों से टकराकर, यानी उस पिंजरे की जो सोने की तिलियां हैं उनसे वह टकरा करके और उनके पुलकित पंख टूट जाएंगे। पुलकित पंख यानी जो उनके खुशनुमा छोटे-छोटे पंख होते हैं वह टूट जाएंगे। यानी कि पंछी यहाँ पर ये कह रहे हैं, मनुष्य को संबोधित करके यह कहा जा रहा है कि हम खुले आकाश में रहने वाले हैं, कृपया करके हमें पिंजरों में बंद ना कीजिए और हम पिंजरों में बंद रह करके अपना जो मधुर गाना है वह नहीं गा पाएंगे और पिंजरे की दीवारों से टकरा करके हमारे खुशनुमा पंख टूट जाएंगे। फिर वह कहते हैं, हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबौरी कनक कटोरी की मैदा से। पक्षी कह रहे हैं कि वह तो नदियों का बहता हुआ जल पीने वाले हैं, उन्हें किसी कटोरे में दिया गया जल अच्छा नहीं लगता, पानी अच्छा नहीं लगता। इससे अच्छा तो उन्हें भूखा प्यासा मरना लगेगा जब वह खुले आकाश में उड़ेंगे। उन्हें तो कट कटुक निम्बोरी यानी कड़वी निम्बोरी ही अच्छी लगती है, क्योंकि वहाँ पर वह खुले आकाश में घूमते रहते हैं। उन्हें सोने की कटोरी में दी गई मैदा से वह कड़वी निबोरी ज़्यादा अच्छी लगती है। भली लगना यानी अच्छी लगना, तो कहीं भली है कटुक निबौरी कनक कटोरी की मैदा से। सोने की कटोरी में जो मैदा से बना हुआ खाना दिया गया है उससे अच्छा तो उन्हें जंगल में मिलने वाली कड़वी निबौरी लगती है। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले। फिर वो कहते हैं कि हमें जिस पिंजरे में बंद कर दिया गया है, सोने की चेन में हमें बांध दिया गया है, स्वर्ण श्रृंखला यानी सोने की चेन, उसके बंधन में हम अपनी उड़ान वगैरह सब भूल गए हैं। हमारी जो उड़ने की गति थी, उड़ने की स्पीड जो थी, वह भी हम भूल गए हैं। बस सपनों में देख रहे हैं तरुगी फुनकी पर के झूले। उनके लिए उड़ना एक सपने के समान हो गया है, क्योंकि अब उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया गया है। और उन्हें जो पर पर झूलना यानी अपने पंखों पर वो झूलते थे, उनके लिए अब वो केवल एक सपना बन गया है।
ऐसे थे अरमान के उड़ते। उनके मन में यह भावना ही रह गई, अरमान रह गया, इच्छा रह गई कि वो नीले आकाश में दूर तक उड़ करके जाते। नीले नभ की सीमा पाने यानी उन्हें ये इच्छा रहती थी कि वह आकाश में उड़ करके नीले आसमान की सीमा की खोज करें। लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। वह कहते हैं कि हमारी जो लाल चोंच है उसे खोल करके हम अनार के दाने चुगना चाहते थे। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी। फिर वे कहते हैं यदि हम आकाश में खुले उड़ रहे होते तो हम इस क्षितिज से यानी आकाश से होड़ करते, उड़ने की हम होड़ करते, या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी, या तो हम आकाश की सीमा से मिल जाते या फिर हम मृत्यु को प्राप्त हो जाते यानी मर जाते। दोनों में से एक चीज़ होती। लेकिन अभी हमारी जो उड़ने की इच्छा है वह बिल्कुल भी नहीं है, हमारे केवल सपना बन कर के रह गया है क्योंकि हमें पिंजरे में बंद कर दिया गया है। फिर वह मनुष्य को कहते हैं कि नीड़ ना दो चाहे टहनी का, आश्रय छिन भिन कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। कि वे कहते हैं कि हमारे, हमें चाहे नीड़ ना दो, घोंसला ना दो हमें, चाहे हमारा टहनी पर घोंसला नष्ट हो जाए, हमारा आश्रय जो जिसमें हम रहते हैं, जिस घर में हम रहते हैं वह भी मिटा दो, लेकिन हमें पंख दिए हैं तो हमारी जो उड़ान है उसे मत रोको, हमें उड़ने से विघ्न ना डालो यानी मत रोको। और इस प्रकार से पंछी जो पिंजरे में बंद कर दिए जाते हैं उनकी आज़ादी का हनन होता है और इससे पर्यावरण भी प्रभावित होता है। यही इस कविता में शिव मंगल सिंह सुमन जी ने समझाया है। और आप देखेंगे कि सभी तरह की सुख सुविधाएं पाकर भी पक्षियों को पिंजरे में बंद रहना अच्छा नहीं लगता है और वह खुले आकाश में उड़ करके अपनी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं और वह चाहते हैं कि कड़वी निम्बोरी खाएं, अनार के दाने खाएं और इस प्रकार से उन्हें अपनी खुले आकाश की उड़ान बहुत प्यारी लगती है।